अज किस वीडियो में आपको बताऊंगा हाउ तो कमपोजट लैंड से टीमज इन अज्च इनके हम आज जी अंदर जो डिफ्रेंट बैंड होते हैं उनको अकठा कैसे कर सकते हैं जो डिफ्रेंट इमजी होती हैं उनको कैसे अकठा कर सकते हैं तो जैसे कि मैंने लैक्टे नमबर टैन में आपको बताया था कि हम सटलाइट से हमें डाउनलोड कैसे कर सकते हैं तो वो तो एक इमज मैंने डाउनलोड का लिए है तो उसके बार में मैं आपको बताता हूं कि वो जो डाउनलोड कर लेते हैं तो उसको हमने उसकी जो different layers होती है उनको अकठा कैसे करना है तो आज की इस वीडियो का मकसद के हम bands को अकठा कैसे कर सकते हैं तो चलें वीडियो को start करते हैं लेकिन उससे पहले आप गर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को subscribe कर लें और बेल आइकन पर क्लिक का ले हैं तांके मजीद नहीं आने वाले वीडियो का notification आपको मिलता रहे हैं और मेरे वीडियो को ज्यादा ज्यादा लाइक किया करें शेयर किया करें और दूसरों तक भी यह पहुंचाया करें चलें start करते हैं जैसे कि मैंने बताया कि मैंने इमें जो है टाइल जो है वह डॉनल करके राके तो टो जे जी जब हम डवाल करते हैं लैंड सेघाती है फॉनलड की इमज तो हमारे पास में उलमारे पास विन्दार के इन जिन एक उसको कापी करके यहां जिये इसके folder में यहां paste करते हूं यह हमारे बात यहां पर यह image आगे अब हमने सबसे पहले इसको क्या करना होता है extract करना होता है कुछ लोग जब इसको extract करने लगते हैं तो यह download करते हैं तो यह बिल्कुल white होती है मतलब image में कुछ open नहीं होता तो उनके लिए यह के सबसे पहले आप जो है wind rare का जो इंस्टॉल का लिए करें फिर आपको कोई मसला नहीं बनेगा तो आप लोग नहीं क्या करने इसके ओपर right tick करने extract फाइल करेंगे ऐपको करेंगे तो यहां आपके पास नया फोल्डर बन जेगा यह आप लोग उने कप यह फोल्डर आ जाता है इसमें अब यहां पर देखें मैंने लेंडसेट सेवन की इमजिस लेंडसेट 45 की इमजिस जो हैं वो डॉपलोड की हैं मैंने आपको पिछली वीडियो में लेंडसेट 451 से लेके 545 और लेंडसेट 7 और लेंडसेट 8 के बारे मैं बता चुका हूं तो बिसकली मैं इसमें थोड़ा सा फिर बता देता हूं कि लेंडसेट 45 में लेंडसेट 5 में जो बिसकली बैंडस आते हैं वो जस्त 5 बैंडस आते हैं या 4 बैंडस आते हैं और जो हमारे पास लेंडसेट 45 और लेंडसेट 7 होती है इसमें हमारे पास 7 बैंडस आते हैं या 8 bands आते हैं और हमारे पास जो लैंड से टेट होती है इसमें हमारे बस 11 bands आते हैं तो यहां पर आप देखें यह लिखाव है भी बैंड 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 टू बैंड त्री फोर फाइफ सिक्स और सेवन यह जो है यह एक्स्ट्रा होती है आप लोग ने इसको चोड़ देना इसको नजर्र लाहां यह लेंड बैंड है अब यह अलजिजस एह आप देखेंके तो यह हमारे पास अलजिजसे ड़ंभे हैं सारी की सारी हमने क्या करने को ओ किसे करने हम आँजाएं इसमें इसको ब्लाดि जू है इसको कंपोजुिक करना स्टर्ट कर सकता हूं लेगिसमें आपको बताने का मकसद होता है कि आपको पता होना चाहिए कि हम कार किया रहे हैं और किस मकसद के लिए का रहे हैं तो इसलिए मैं थोड़ा सा आपको ब्रीफ थोड़ा सा समझाने की कोशिश करता हूं क्योंकि बहुत से लोगों ने पिछली वीडियो में कहाई कि सर आप को शिश्ट किया करें कि जो है बिल्कुल step wise समझाया करें क्योंकि एकतर होता है कि हमें नहीं नहीं चीजों के बारे में पता होता है सो हमने आग जे इसको ओपन करने के बाद हमने क्या करना है इसको कंपोजिट करने है दो तरीके हैं इसको जो है कंपोजिट करने के लिए तो फिर्स ली मैं आपको जो है मोस्ट चूज होने वाला जो तरीक है वो बताता हूं पहले उसके बाद सेकेंड भी अगर वीडियो ज् तो चलें स्टार्ट करते हैं तो आप लोग नहीं क्या करना है सबसे पहले आप लोग ने यहाँ पर सर्च को अप्शन देख लेना है यहाँ पर लिखें कंपों पर बैंड composite band यह हमने यहाँ पर search में किया composite band यह आप लोग यहाँ पर भी search कर सकते हैं उसके वाद आप ड्रैक जो है डेटा मैनेज्मन टूल में जाके भी इसको search कर सकते हैं यहाँ यहाँ पर is पर click करूंगा यहाँ से भी open हो जाता है उसके लाव आपको बता जिता हूं आर्ट टूल बाक्स में गर आप जाते हैं आर्ट टूल बाक्स में आने के बाद आप डेटा मेनेजमेंट टूल में जाएं डेटा मेनेजमेंट टूल में जाने के बाद आप यहां पर रास्टर में आ जाएं रास्टर में आने के बाद आप रास्टर डेटा सैट बे जाए और यहां पे आ रहा होगा यह है v झे यहां पर रास्टर प्रोसेसिंग पर यहां पर लिखा हो था सकते हैं आप सेर्च में से भी जात कर सकते हैं और यहां से आपया कर सकते हैं यहां यहां पे आपके पास यह Box औो अपने इस प्लिक करनें जहां पर आप आपने ऊप屹िए रखी हुई है तो यहां एड़ कर सकता हूं यहां पर फर्स्ट वर्ला तो मैंने एड़ कर दिया अब बाकी जो है आड़ करने आप यहां पर फर्स्ट पर क्लिक करें उसके बाद यहां पर लाके आप शिप्ट प्रेस करें सारे स्लेक्ट हो जाएंगे और उसके बाद आप एड़ कर दें तो यह सारे क कर देंगे तब भी ज्ट ये यह के द़ी यजर में सेव जाएगा अगर आप इन्स से को फोलडर में रखना चाहते हैं तो आप यहां पे इन्वा्रमेंट में जाएगे यहां से जाके वर्क स्पेस वर्क स्पेस से जाने के बात आप लोग俺ं क्या करना है यहां प Seriously मर्जिस से नया फोल्डर बना लें कमपोजिट बहन के नाम से बनाना है वो बना लें अब इसमें जाके आप इसके उपर क्लिक करें जब आपने फोल्डर बना लिया क्लिक करें और आड कर दें तेन आप यहां पे भी आएं इसके उपर क्लिक किया add किया okay करें and then okay करेंगे तो यह हमारे जो है within two minutes या within one minutes जो आपकी जो image है वो साथ मिलके आ जाएंगी composite हो जाएंगी इसमें time लग सकते हैं आपके दो मुन भी लग सकते हैं तीन मुन भी लग सकते हैं यह अब को बता देता हूं कि वह आपने कैसे करना है उसके लिए मैं आपको बता देता हूं सबसे पहले आपने add data में आने आप लोग जो है साथ के साथ बेंट जो हैं उनको कटे select करें और यहां पर add करें यहां पर यह यह करेगा आप करते जाएं यूझी शाद बैंट बैंट वह, वो कथे मैंने कर दे हैं अभी back में वह procedure वो रही है जो पहले वाली the वह हो रही है यह जिद देखें यहां के पे हमारे पासת्स कंपو измен to key ओके है यह मैंने फर्ज तारीका बताया सेकंड तरीका भी मैंने करें चलें आपको साथ बता देता हूं विडियो थोड़ी से लंबी हो जाएगी लेकिन आपको उसका भी पता होना चाहिए तो यहां से हम जो है बैंड्स कंबिनेशन इसके जो है वो चेंज कर सकते हैं सिम्बालोजी में से जाके आपको बैंड्स कंबिनेशन के बारे में थोड़ा बहुत आइडिया होना चाहिए तो आप जो है इनको यहां से चेंड कर सकते हैं मैंने रेंडम लिकिया है सेमन फोर त्री रखा है तो यह मेरे पास जो है इमन जो है वो सारी अकठी होके आगे यह बैक से जो ब्लैक है यह रिमूव करने का जो है वो भी तरीका कार है वो भी इंशाला मैं आपको वीडियो में बता दूँगा कैसे हम यहां से बैक से रिमूव कर सकते हैं अब यह तो तरीका हो गया यहां से यह वाला तो हो गया अब हमने यह वाला करना है सैकिंड तो सैकि पर साइड पर किये लें तो आपने क्या करना है फर्स्ट वाली नहीं फर्स्ट वाली इसको बेशक रमूव कर दें क्योंकि यह आप लोग कट चुके हैं अब आप लोग ने इसको जो है इसको बेश्यक यहां पर set करने हैं इसको फिलहाल remove करते हैं तो यह first जो है आपने यहां से यह select करना है और वही मैंने बताए shift तबागे आप last वाले पर press करें तो सारी यहां पर हो जाएंगे अब जब आपने साथ के साथ bands को select का लिया उसके बाद आप यहां पर नीचे आएंगे तो यहां पर लिखा होगा composite band आप इसके ओपर लेखा होगा है mean के यह जो आपकी composite हुई है यह temporary हुई है अब भी हुई है आप इसको बंद करेंगे तो दुबारा आप open करेंगे तो यह composite जो है वो खत्म हो चुका होगा वो जो पहले तरीका बताया था वो जो है permanent है उसमें आपने एक दफा का लिया तो आपका रहता है मतलब आपको दुबारा composite करने की जूरत ने अगर आप यहां से भी करते हैं और आप इसको भी save पर ना चाहते हैं तो आपने simply क्या करने है यह वाली जो फाइल है जब यहां पर composite हो के आ जाएगी तो यह वाली फाइ name वगारा दे ले जो आप अपनी मर्जी से देना चाहते है नेम दी लिए अपने डियो आपने रखनी है तो रख लें और वाइस नान रहने गाने ले इसका वो एतना हाथ मसला नहीं है तो यहां पे जो है आप फार्मेड वगारा स्लेक्ट कर सकते हैं टिप में आपने करने लिख दिया तो यहां पर यहां पर यहां पर इसको कर दूँगा और यह कहां रही है मैं इसको जाके इसी फोल्डर में रख देता हूं add करता हूँ save करता हूँ और यहां पर हम नो कर दोंगा अब वेदन अ थर्टी टू एक्सपोर्ट हो के आजएगी जब हो के आजए तो मैं आपको बताता हूँ कि जहां पर वह स्टेटर स्टेंप्रेरी दे रहा था अब जो मेरे पास आएगी फाइल वह पर्मनेंट आजएग लेकिन मैंने इसकी यहीं पर बता दिया आपको क्या आसानी हो आप जैंजी हमारे पास यह जो नहीं फाइल बन किया यह अगर इसको मैं प्रॉपर्टी में जाकर देखूं सोर्स में जाकर देखूं तो यह अब स्टेटर जो है पर्मनेंट आर है मतलब आप वहां से भी कर स सकते हैं यह आपकी मर्जी है और यह मकसद होता है आप थोड़ा बहुत काम करना चाहते हैं आपने क्लास्टिक्रेशन करनी है तो आप लोग कर सकते हो अमीद है आप लोग को कंप्यूजिट करने का तरीका आगया होगा कहीं पर भी कोई इशू आया हो तो आप मुझे अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज जो है वीडियो को लाइक किया करें और ज्यादे ज्यादे शेयर किया करें तांके दूसरे भी लोग जो है वो वीडियो को देख सकें और हां और जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरू क्लिक करें ताँ के मज़ीद नहीं जाने वाली वीडियो का नोटिकेशन आपको मिलता रही इंशाला नेक्स वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे दो डिफरेंट इमज जैसे ये मेरे पास एक इमज थी दो डिफरेंट इमज दो पाथ हैं डो की तो उनको आपस में मु